अब इस वह के लगवक आठ बजे हैं और अभी में उर्क टूर सोके उठे हैं दोनों और सुबह उठने के बाद मैं अपनी बालकनी में बैठ जाता हूं लगवक दो तीन महीने हो गए हमने बालकनी में कुछ पोधे लगाए हैं कुछ फूल वाले हैं कुछ दिखने में अच् स्टार्ट किया है पोधों को लगाना आगे आगे बढ़ाते जाएंगे यह पोधे मैं इस तरह भी सब में लगा दूंगा और इस तरह भी सारे में लगा दूंगा तो यह और जदा अच्छा दिखने लगेगा चल और चलते हैं तो यह है हमारा गुड़ल इसका रेड कलर के फूल आ रखे हैं यह हमने लगबग तीन यह चार महीने पहले लिया था और इस पर बहुत फूल आते थे मतलब तो हमने इसकी थोड़ी क्रोपिंग कर दिया यहां से सब जगह से जिससे कि इसमें ब्रांचे ज्यादा निकले ना कि लंबाई ज्यादा बड़े इसकी क्योंकि बहुत बड़ा हो गया था यह है कनेर का इस पर बहुत अच्छे बड़ा है और यह है हमारा इस पर इस पर इस पर वाइट फूल आते हैं अच्छे कलियां भी निकल चूके हैं इस पर और यह है मेरी लाल घास चबसे जिदा फैबरेट इसको मैं एक महिने पहले यह चार लाल घास तोड़ कर लाया था केवल चार मतलब यह थे इसमें ब्रा इस में ने गहास में लगा दिया था और एक महिने के अंदर यह बहुत अच्छे फूल देने लगिया है यह गंधराज यह गंधराज है मतलब इसमें सफेद फूल आते हैं पर अच्छे यह गुड़हल जो कि मैंने इसी से ही फूल को तोड़ कर और उसमें बीज इसमें डाल लीए थे अब पता नहीं क्या से हुआ लेकिन कि हो गया है कि हम मेरा फैडरेट मनी प्लांट और यह वह बढ़ रहा है काता है k influenced और यह है मूर पंखी तो basically यह जो लेफ्ट हैंड पर है यह मूर पंखी है और यह मूर पंखी और यह मूर पंखी ऐसे बॉलते हैं कर गेट के दौनों तरफ लगाओ DOWN दडरवाजे के तो अच्छा रहता है तो इसलिए में दो मोर पंखी ले लिये और यह भावना की तुलसी है, तुलसी को बहुत प्यार करती है, यह तुलसी सबसे पहले हमने लगाई थी, और इसकी ब्रांचिंग, मतलब जैसी बढ़ती है काट दिते हैं, तो यह भी बहुत बढ़ी हो गई है, चारतर से फैल गई है, और यह भी तुलसा है, यह श्यामा तुल सही लगा देंगे सारे में, तो तुलसा बढ़ जाएंगी, प्राइंग सारे में, जजी बहुत सारे में टारे में लगाते हैं,